नमस्कार, india khabar 24 में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता। चलिए नजर डालते हैं अब तक की बड़ी खबर।
jabalpur में आज एक बड़ा हादसा उस समय टल गया जब विशाल पेड़ भरभराकर रोड में गिर गया, जिसके चलते अफरा-तफरी का माहौल बन गया। पेड़ गिरने से दो कार बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई है, जबकि कई लोगों की जान जाते बच गई। घटना शहर के इनकम टैक्स चौराहे की है। पेड़ गिरने के बाद स्थानीय लोगों ने नगर निगम और बिजली विभाग की जानकारी दी। आधे घंटे बाद मौके पर पहुंची टीम ने पेड़ को सड़क से अलग करने की कवायद शुरू कर दी है। स्थानीय लोगों ने बताया कि अगर समय रहते पेड़ के नीचे खड़े लोग नहीं हटते तो निश्चित रूप से उनकी जान जा सकती थी। बताया जा रहा है कि जो पेड़ गिरा है वह कई साल पुराना है। पेड़ गिरने की वजह उसकी नीचे किया गया सीमेंटीकरण भी बताया जा रहा है। पेड़ गिरने के बाद लोगों को मौके पर हुजूम लगा गया। प्रत्यक्षदर्शी रोशन केवट का कहना है कि मंगलवार की दोपहर करीब पौने दो बजे तेज आवाज आई। कई लोगों को लगा कि जैसे बादल फट गया हो। तभी सामने देखा कि एक विशाल पेड़ बिजली के खंभे और कार के ऊपर गिर गया। तेज स्पार्किंग के साथ इलाके की लाइट चली गई। रोशन ने बताया कि जिस समय पेड़ गिरा उस समय बारिश रुक गई थी, जबकि इसके दो मिनट पहले तक बारिश से बचने के लिए कई लोग पेड़ के नीचे खड़े हुए थे, जो कि बारिश बंद होने के कारण वहां से हट गए थे। अच्छी बात यह है कि बारिश बंद होने से लोग अपनी अपनी गाड़ियां उठाकर वहां से चले गए थे। प्रत्यक्षदर्शी बेजू कुमार का कहना था कि पेड़ गिरने के बाद लगातार बिजली भी निकल रही थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे आग ना लग जाए। आसपास के लोगों ने तुरंत ही घटना की जानकारी बिजली विभाग और नगर निगम की टीम को दी, पर करीब आधे घंटे बाद बिजली विभाग की टीम पहुंची और कनेक्शन कट किया। पेड़ गिरने के कारण सड़क पर खड़ी दो कार भी दबकर क्षतिग्रस्त हो गई है। फिलहाल नगर निगम की टीम पेड़ को सड़क से हटाने की कोशिश कर रही है। इनकम टैक्स चौराहे से रसल चौक का रास्ता खुल चुका है।